हेलो फ्रेंड्स, तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे लेटेस्ट रिक्रूटमेंट यहाँ पर निकल कर आई है Madhya Pradesh metro rail corporation limited की तरफ से। यहाँ पर आपको सिविल इंजीनियर, मैकेनिकल प्लस यहाँ पर इलेक्ट्रिक इंजीनियर्स यहाँ पर लगभग मेन मेन सभी ब्रांचों के लिए यहाँ पर वैकेंसी देखने को मिलेगी, जो कि यहाँ पर मेट्रो रेल कॉरपोरेशन में यहाँ पर इनकी अलग अलग डिपार्टमेंट्स अलग अलग टाइप की यहाँ पर जॉब आपकी रहेगी। जैसे कि यहाँ पर आप देखें ऑपरेशंस में एंड मेंटेनेंस में यहाँ पर जो है ये पोस्टें निकाली गई है। तो पोस्ट यहाँ पर जो भी रहेगी वो यहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट बेस पर रहने वाली है। साथ ही यहाँ पर सैलरी यहाँ पर बहुत बढ़िया आपको मिल जाएगी। तो हम इन्हीं की यहाँ पर आगे डिटेल में बात करेंगे, जो भी यहाँ पर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया एंड जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन आदि चीज़ें यहाँ पर जो भी मांगी गई है उनके बारे में। तो यहाँ पर सबसे पहले हम बात करें तो डेट्स आप नोट कर लें, इकतीस जुलाई 2023 से यहाँ पर जो है डेट यहाँ पर स्टार्ट हो जाएगी अप्लाई करने की, जो कि यहाँ पर इकतीस अगस्त 2023 तक यहाँ पर चलने वाली है। तो यहाँ पर वन मंथ का आपके पास टाइम रहेगा। तो अगर आप एलिजिबल रहते हैं तो इस टाइम के बीच में जाकर आप ज़रूर से अप्लाई कर दें। एप्लीकेशन प्रोसेस यहाँ पर सारी ऑनलाइन यहाँ पर रहने वाली है, तो उसी के बारे में आगे हम बात करेंगे किस तरह से आपको यहाँ पर इस पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना है। तो यहाँ पर जो भी पोस्टें हैं, पोस्ट का नाम हो गया, प्लस यहाँ पर जो सैलरी रहेगी एंड यहाँ पर जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है उनके बारे में यहाँ पर हम बात करेंगे। तो सबसे पहली जो पोस्ट है यहाँ पर वो यहाँ पर सुपरवाइज़र की रहेगी ऑपरेशन में। उसके लिए जो यहाँ पर है अलग अलग आप देखिए वैकेंसियाँ, तो टोटल 26 वैकेंसी यहाँ पर अलग अलग कैटेगरी वाइज डिवाइड करते हुए यहाँ पर सभी की मिला के यहाँ पर है, जो कि 26 रहेगी। आई पे स्केल की यहाँ पर बात करें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं तैंतीस हज़ार से लेके मैक्सिमम एक लाख तक के पे स्केल की यहाँ पर सैलरी मिलेगी। तो इसमें अप्लाई करने के लिए आपके पास जो है आप देख सकते हैं बैचलर्स डिग्री और डिप्लोमा इन एनी इंजीनियरिंग। तो यहाँ पर आप देख पाएंगे कि यहाँ पर आपके पास डिग्री डिप्लोमा किसी भी ब्रांच से सिविल मैकेनिकल इलेक्ट्रिक से आपके पास है, डिग्री डिप्लोमा दोनों ही यहाँ पर अलाउ है, तो आप इस पोस्ट के लिए यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। अगली पोस्ट की यहाँ पर बात करें जो कि यहाँ पर सेवन वैकेंसी यहाँ पर है, सुपरवाइज़र की है वो भी, लेकिन यहाँ पर जो है आपके पास डिप्लोमा यहाँ पर मांगा गया है इलेक्ट्रॉनिक एंड इलेक्ट्रिक्स मैकेनिकल वालों के लिए, तो वो लोग इसमें एलिजिबल है। इसी तरह से यहाँ पर जो मेंटेनेंस वालों के यहाँ पर पोस्ट है, मेंटेनर टेलीकॉम रोलिंग स्टॉक्स में, तो यहाँ पर इसकी दस वैकेंसी है। सैलरी यहाँ पर बीस हज़ार से साठ हज़ार तक की यहाँ पर मिलेगी, जिसकी जो है यहाँ पर टर्म्स कंडीशन आप यहाँ पर देख सकते हैं। अलग अलग यहाँ पर degree diploma electric electronics and mechanics में यहाँ पर मांगा गया है इन पोस्टों के लिए, तो उसकी डिटेल आप यहाँ पर देख सकते हैं, जो जो पोस्ट यहाँ पर डिपार्टमेंट वाइज यहाँ पर दी गई है।
साथ ही यहाँ पर रिजर्व कैटेगरी की जो पोस्ट है उसकी भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। एंड यहाँ पर कुछ पोस्ट हैं जो यहाँ पर ओनली फॉर यही एमपी के कैंडिडेट्स के लिए भी है, तो उसकी डिटेल भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। बाकी में से सभी एलिजिबल रहेंगे। तो अगली पोस्ट आप यहाँ पर देखें, सुपरवाइजर ट्रैक की यहाँ पर जो पोस्ट है टू वैकेंसी के साथ यहाँ पर सिविल इंजीनियरिंग से यहाँ पर आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए, तो आप यहाँ पर इसके लिए एलिजिबल रहेंगे। साथ ही यहाँ पर 15 यानी कि 15 पोस्ट यहाँ पर मेंटेनेंस ट्रैक की यहाँ पर है, जिसकी कैटेगरी आप यहाँ पर देख सकते हैं। सुपरवाइजर वर्क्स में यहाँ पर टू वैकेंसी है, वही तैंतीस हज़ार से एक लाख तक की, जो कि यहाँ पर इसमें भी सिविल इंजीनियरिंग से आपके पास डिग्री डिप्लोमा मतलब डिप्लोमा आपके पास होना चाहिए सुपरवाइजर वर्क्स की पोस्ट पर अप्लाई करने के लिए। प्लस यहाँ पर स्टोर असिस्टेंट की भी यहाँ पर पोस्ट निकाली गई है, इसमें भी टू वैकेंसी है। इसमें भी आपके पास जो है आ, किसी भी ब्रांच से यहाँ पर आप देख सकते हैं bachelor degree in any engineering, तो यहाँ पर कोई भी ब्रांच यहाँ पर रहेगी तो आप इसमें जो है आप अप्लाई कर पाएंगे। रिजर्व कैटेगरी वाइज आप देखें यहाँ पर जनरल ओबीसी के लिए एक एक है, प्लस सैलरी यहाँ पर पच्चीस से अस्सी हज़ार तक की यहाँ पर सैलरी मिलेगी, तो वो डिटेल आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसी तरह से यहाँ पर बाकी की जो वैकेंसी है account assistant finance and human resource की, वो भी यहाँ पर दी गई है, जिसमें भी यहाँ पर टू प्लस टू पोस्टें आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। <clears throat> तो आप इसमें से देख लें जो भी आपकी कैटेगरी है जिससे भी आप अप्लाई करने वाले हैं उसकी डिटेल आप देखकर एजुकेशन क्वालिफिकेशन उसके हिसाब से आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर जो भी P W B D candidates and यहाँ पर अलग अलग रिजर्व कैटेगरी के कैंडिडेट्सों के लिए जो भी यहाँ पर पोस्ट यहाँ पर रिजर्व रखी गई थी उनका जो भी यहाँ पर सिस्टम रहता है, जो उनको यहाँ पर छूट मिलती है आदि सभी की डिटेल आपको इसमें मिल जाएगी गवर्नमेंट टर्म कंडीशन के हिसाब से। जैसे कि यहाँ पर हम एज की बात करें तो एज जो यहाँ पर है 18 ईयर से 28 ईयर तक यहाँ पर रहेगी, जो कि 1 जुलाई 2023 के हिसाब से काउंट होगी। इसमें यहाँ पर जो कैटेगरीज को जो रिलैक्सेशन मिलता है वो यहीं पर गवर्नमेंट टर्म्स कंडीशन के हिसाब से जो भी रहता है सेंटर गवर्नमेंट का वो यहाँ पर आपको मिल जाएगा। तो जैसा कि नॉर्मल पोस्ट में आपने देखा होगा ये सेम उन्हीं के अनुसार बिल्कुल गवर्नमेंट के रूल के हिसाब से होने वाला है, इसका लगभग आपको पता ही होगा। नहीं भी हो तो आप यहाँ पर जाकर दोबारा डिटेल देख सकते हैं, नोटिफिकेशन को आप डाउनलोड कर सकते हैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन से। इसके अलावा यहाँ पर जो अलग अलग सर्टिफिकेट आपको जो यहाँ पर अटैच करके करने होंगे पीडब्ल्यूडी वालों को, एक सर्विसमैन को and S T S C O B C E W S जो भी कैटेगरी को यहाँ पर सर्टिफिकेट आपके लगाने होंगे उनकी डिटेल यहाँ पर दी गई है। मतलब यहाँ पर पूरी गाइडलाइन आपको मिल जाएगी किस तरह से आप वो फॉर्म यहाँ पर जो है अटैच करेंगे, किस तरह से आप उनका यहाँ पर यूज कर पाएंगे आदि।
साथ ही यहाँ पर आप देखें आपको नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट भी यहाँ पर चाहिए होगा। अगर आप किसी पहले से जॉब कर रही जो आपकी पोस्ट है वहाँ पर आप जा रहे हैं उसका एक्सपीरियंस लेकर, तो उस एक्सपीरियंस से आप छोड़ेंगे तो पुरानी कंपनी पीएसयू जो भी है वहाँ से आपको एनओसी लेकर जानी होगी। साथ ही यहाँ पर जो भी और डॉक्यूमेंट्स रहते हैं जॉब से संबंधित वो भी आपको यहाँ पर ले जाने होंगे। तो अब यहाँ पर बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसेस की। तो सिलेक्शन प्रोसेस के लिए यहाँ पर जो है टू टाइप के यहाँ पर कंप्यूटर टेस्ट होंगे, जिसकी डिटेल आप यहाँ पर देखेंगे कि यहाँ पर टेस्ट एक तो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट सीबीटी होगा, एक सीबीएटी होगा, जो कि यहाँ पर सभी पोस्टों के लिए यहाँ पर एलिजिबल रहेगा। आप देख सकते हैं सीबीटी टेस्ट यहाँ पर कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट है वो सभी पोस्टों के लिए यहाँ पर अलाउ है, तो उसी के आधार पर यहाँ पर जो है भर्ती रहेगी। तो अप्लाई करने के लिए आपको सीधी इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है M P metro rail dot com, वहाँ पर जाकर सीधा आपको अप्लाई करना होगा। फॉर्म आपको मिल जाएगा, ओनली इंग्लिश में आपको वहाँ पर अप्लाई करना है। तो उससे संबंधित यहाँ पर छोटी सी जो जानकारी है वो यहाँ पर दी गई है, जो टर्म्स कंडीशन यहाँ पर रहती है अप्लाई करने के लिए, जिसमें बेसिक सी चीज़ें यहाँ पर बताई जाती है कि आपको मेल आईडी एंड जो मोबाइल नंबर हो गए प्लस जो डॉक्यूमेंट्स हो गए वो अच्छे से आपको यहाँ पर जो है अपडेट करने होते हैं, ताकि आपको टाइम से यहाँ पर डिटेल्स मिलती रहे, ताकि कोई भी कम्युनिकेशन आगे आपका होता है तो उसकी जानकारी यहाँ पर आपको टाइम से मिलती रहे। कि आपकी सारी चीज़ें आपकी जब भी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट वगैरह एंड जो भी आप एडमिट कार्ड वगैरह डाउनलोड वगैरह करते हैं तो तब वो चीज़ें आपके काम आती है। तो इन बेसिक सी चीज़ों का ज़रूर आप ध्यान रखें। बाकी डॉक्यूमेंट्स वगैरह की कोई कैसे कौन से आपको अपलोड करने होते हैं सारी डिटेल्स यहाँ पर इन्होंने दे रखी है, जो भी यहाँ पर बेसिक रहती है। एग्जामिनेशन सिटीज़ की यहाँ पर बात करें तो इन्होंने सिटीज़ की भी डिटेल दे रखी है, कहाँ कहाँ पर जो है एग्जाम यहाँ पर हो सकते हैं। तो एमपी की मेजर सिटीज़ भोपाल, ग्वालियर, इंदौर, जबलपुर, उज्जैन जैसी सिटीज़ में यहाँ पर एग्जाम कराया जा सकता है। साथ ही यहाँ पर ये डिपेंड करेगा कितनी यहाँ पर एप्लीकेशन रिसीव होती है एंड किस तरह से यहाँ पर इनका जो एग्जाम रहता है वो यहाँ पर हो सकता है। अगर कम सीटें यहाँ पर रहती है, कम अप्लाई होता है तो शायद ये एक या दो सीटें में एग्जाम करा के भी पूरा यहाँ पर इनका सिस्टम रहे, या फिर अगर ज़्यादा रहती है संख्या तो अलग अलग सिटीज़ वाइज ये ज़्यादा सिटी में भी एग्जाम कराए जा सकते हैं। तो ये सब बात की बातें हैं। सबसे पहले तो यहाँ पर आप अप्लाई की जो है प्रोसेस उसके बारे में भी देखें। एप्लीकेशन फ़ीस की यहाँ पर बात करें तो वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। जो यहाँ पर फीस है जनरल कैटेगरी वालों के लिए यहाँ पर जो है 590 की यहाँ पर फीस रहेगी सभी जनरल कैटेगरी वालों के लिए। एंड जो S T S C और ई डब्ल्यू एस जो कैंडिडेट्स हैं उनके लिए यहाँ पर 295 रहेगी। यहाँ पर आप एक चीज़ और ध्यान दें कि यहाँ पर जो अदर सिटी के कैंडिडेट हैं उनको यहाँ पर जनरल में ही काउंट किया जाएगा। बाकी जो एमपी के जो लोकल स्टूडेंट हैं उन्हीं को यहाँ पर S T S C and E W S का जो बेनिफिट है वो यहाँ पर मिलने वाला है। तो इस चीज़ का भी आप यहाँ पर ध्यान रखें। उसी हिसाब से जो इनकी फ़ीस है वो भी यहाँ पर 295 यहाँ पर रखी गई है। बाकी फ़ीस आपको ऑनलाइन मोड जब आप रजिस्ट्रेशन एंड जो अप्लाई करेंगे फॉर्म उसी टाइम पे आपको ऑनलाइन जो फीस है वो आपको वहीं से पे करनी होगी। बाकी और कोई यहाँ पर मोड नहीं है।
प्रोसेस के लिए आप एक बार अप्लाई करेंगे तो वहाँ पर आपको जो है सारी डिटेल आपको यहाँ पर दिख जाएगी। तो अब यहाँ पर हम बात करेंगे एग्ज़ाम पैटर्न की। तो एग्ज़ाम जो पैटर्न इनका रहेगा, जैसा कि इन्होंने दे रखा है कि यहाँ पर दो पेपर यहाँ पर होंगे, C B T and C B A T। तो यहाँ पर जो देखें the computer based test online mode यहाँ पर होगा, जो कि यहाँ पर टू आवर्स के ड्यूरेशन के साथ यहाँ पर रहेगा, जो कि यहाँ पर बाद में डिसाइड कर लिया जाएगा कि सिंगल डे में यहाँ पर अलग अलग सेशन में हो या मल्टीपल डे में दो दिन में यहाँ पर निपटाया जाए, तो वो तो इनकी संख्या पर निर्भर करेगा किस तरह से यहाँ पर एप्लीकेशंस आती है। तो यहाँ पर जो है objective multi choice multi choice type का यहाँ पर क्वेश्चन होंगे, 120 क्वेश्चन यहाँ पर टोटल आएंगे। एंड बाकी सिलेबस वगैरह की डिटेल यहाँ पर इनकी वेबसाइट पर अपडेट कर दी जाएगी। जब भी आप एप्लीकेशन भरेंगे तो वो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर लेना। जब भी आप एग्जाम की तैयारी करें तब इनका जो है वेबसाइट पर सारा इनका अपडेट कर दिया जाएगा। बाकी इस वीडियो में भी हम सिलेबस की यहाँ पर बात करेंगे, चाहे तो आप इसको भी डाउनलोड करके बाद में वो काम ले सकते हैं जब भी आप यहाँ पर तैयारी करें। तो यहाँ पर जो एग्ज़ाम का जो पैटर्न रहेगा वो यहाँ पर इन्होंने दिया हुआ है। तो जिसमें यहाँ पर हम बात करें तो यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग भी यहाँ पर रहेगी। नेगेटिव मार्किंग यहाँ पर ज़ीरो पॉइंट टू फाइव यानी वन फोर्थ के हिसाब से यहाँ पर टोटल नेगेटिव मार्किंग रहेगी। साथ ही यहाँ पर आपको जो टोटल नंबर लाने ज़रूरी हैं इसमें क्वालिफाई करने के लिए वो भी यहाँ पर दिए गए हैं। जैसे कि यहाँ पर 40 नंबर कम से कम यहाँ पर आने चाहिए, जनरल कैटेगरी 30 परसेंट यहाँ आने चाहिए, और S C O B C category and E W S and S T को यहाँ पर 25 परसेंट मार्क टोटल यहाँ पर लाने अनिवार्य है आगे की प्रोसेस के लिए, जिसमें आप एलिजिबल रहेंगे। बाकी यहाँ पर हायर नंबर वालों ही आएंगे आपके, तो ही आप वैसे आगे इसमें जा सकते हैं। अगला जो यहाँ पर दूसरा टेस्ट है ये सी बी ए टी यहाँ पर रहेगा, कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट यहाँ पर इसको बोलते हैं, ये यहाँ पर रहेगा। तो इस तरह से दोनों टेस्ट यहाँ पर रहेंगे, दोनों में यहाँ पर आपको क्वालिफाई होना ज़रूरी है। प्लस यहाँ पर आप देख पाएंगे कि जो सी बी टी है इसमें वेटेज देके इसका तीस परसेंट, प्लस जो सी बी ए टी है इसमें यहाँ पर टोटल वेटेज देके सत्तर परसेंट करके प्लस सेवेंटी प्लस थर्टी का जो वेटेज रहेगा दोनों को मिला के उस हिसाब से फिर सौ परसेंट इनको दोनों को कन्वर्ट करके बनाया जाएगा। उसमें से फिर जो परसेंटेज आपकी बनती है उसी के हिसाब से टोटल आपका सिलेक्शन यहाँ पर आगे की प्रोसेस के लिए यहाँ पर रहेगा। तो आपको दोनों ही टेस्टों में यहाँ पर तैयारी करनी है और अच्छे से यहाँ पर आप ध्यान रखें, दोनों ही यहाँ पर आपको एलिजिबल होना होगा तो ही आप आगे की प्रोसेस के लिए जो है यहाँ पर सेलेक्ट रहेंगे। तो बाकी यहाँ पर आप देखें तो मेडिकल टेस्ट का भी इन्होंने दे रखा है, बेसिक से यहाँ पर मेडिकल टेस्ट भी आपका होगा तो उसकी जानकारी आपको बाद में दे दी जाएगी। बाकी आपको बस यहीं पर जो एग्जाम्स की कुछ गाइडलाइन रहती है बेसिक सी किस तरह आपको वहाँ पर बिहेव करना है एग्जामिनेशन संबंधित, वो चीज़ें यहाँ पर दी गई है।
कि आप सिलेबस वगैरह की जानकारी के लिए कुछ वेट अभी कर सकते हैं, वो आपको जल्दी यहाँ पर अपडेट कर दिया जाएगा, तो वो आपको मिल जाएगा। बाकी अभी आपकी अप्लाई करने से संबंधित कोई क्यूरी रहती है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। बाकी आप नोटिफिकेशन डाउनलोड करके यहाँ पर भी आप यहाँ पर जो है चेक कर सकते हैं। तो ठीक है फ्रेंड्स, धन्यवाद। इसी तरह से न्यू जॉब अपडेट एंड वैकेंसियों के लिए सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को एंड बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।